Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. So आज का हमारा है दोस्तों डेली क्विज सेकंड। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और आप जो है सभी नौ बज चुके हैं, पेन और पेपर लेके आप क्विज़ के लिए तैयार बैठे होंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का क्विज़ नंबर टू। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना संबंधित है, किससे संबंधित है उज्ज्वला योजना आपको बताना है। ऑप्शन है आपके एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने से, एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने से, या गांवों को खुले में शौचालय से मुफ्त कराना, या बैंक खाता में सीधा सब्सिडी हस्तांतरण से। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, होप सो आप लोगों ने इसका आंसर लिख दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये है दोस्तों एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने से। ठीक है, 2016 में इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, और इसका जो टारगेट रहा दोस्तों पाँच करोड़ लोगों को जो है जो एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने का टारगेट इसमें रखा गया है पाँच करोड़ लोगों को। ठीक है, चलो ओके नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। डक शब्द किस खेल से संबंधित है आपको बताना है। डक शब्द किस खेल से संबंधित है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी और बैडमिंटन आपको बताना है। तो डक शब्द जो है दोस्तों वो है क्रिकेट से संबंधित। ठीक है, जब कोई ज़ीरो रन पे आउट होता है, ज़ीरो रन पे अगर कोई आउट होता है तो हम उसको बोलते हैं डक आउट। ठीक है, तो ज़ीरो रन पे कोई आउट होता है तो हम उसको डक आउट बोलते हैं। तो डक शब्द का यूज हो रहा है क्रिकेट में। क्लियर है, चलो ओके नेक्स्ट। गांधी इरविन समझौता कब हुआ? ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं दोस्तों आपके एग्जाम में, जो ये टाइम डेट वाले होते हैं ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ आपको याद रखना है इसको। ठीक है, तो जल्दी से इसको बताओ दोस्तों आपको इसका क्या आंसर लग रहा है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों पाँच मार्च 1930 गांधी इरविन समझौता आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? इनमें से एक गलत दे रखा है, कौन सा गलत है आपको बताना है जल्दी से। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, खानवा का 1527, घाघरा का युद्ध पंद्रह और चंदेरी का युद्ध 1530। जल्दी बताइए दोस्तों, फिर इसके बाद आपको एक मस्त वाली ट्रिक बताने वाला हूं मैं। ये सारे सन आपको अब भी याद हो जाएंगे झटके में। ठीक है, तो चलो होप सो आप लोगों ने इसका जो आंसर लगा दिया होगा, उम्मीद करता हूँ। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है लास्ट ऑप्शन नंबर फोर, चंदेरी का युद्ध 1530 में नहीं हुआ था। ठीक है, तो ये तीन अब आपके सही आंसर हो गए। क्लियर है, मतलब क्या है, जो पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 बिल्कुल सही है, खानवा का 27 और घाघरा का 29। तो ये सारे जो युद्ध हैं ये बाबर के द्वारा लड़े गए हैं, ठीक है, बाबर के। तो बाबर के जो सारे युद्ध मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको याद क्या रखना है दोस्तों, ये है 26, ठीक है, 27, 28, 29 और 30। ये पांच सन आपको याद रखने। क्या है, 1526, 1527, 1528, 1529 और 1530। ये सन आपको सारे याद हो जाएंगे। अभी देखो कैसे, सबसे पहले आपको इसको ट्रिक कैसे याद रखनी है। 26 में आपने क्या किया, पानी पिया। सबसे पहले आप पानी पीते हैं ना, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, खाना खाया। मान लो पानी पीने के बाद आप क्या करते हैं, या पानी से आपने हाथ धोए, पानी पीने के बाद आप क्या करते हैं, खाना खाते हैं, ठीक है। पानी के बाद आपने खाना खा लिया। उसके बाद आप खाना खाने के बाद, भाई हम तो उत्तराखंडी है, चाय पीते हैं, है ना, तो आपने क्या करा, उसके बाद खाना खाने के बाद चाय पी ली, ओके। उसके बाद आप घर चले गए, मतलब मान लो आप किसी मेहमान के घर गए थे ना, तो आप उसके बाद क्या करेंगे, घर जाएंगे, ठीक है। अब आपकी बात नहीं है, ठीक है, यहाँ तक आपका कार्यक्रम हो गया, ये है, ये तो हम लोग करेंगे। पर बाबर ने क्या किया, बाबर ने पानी पिया, उसके बाद खाना खाया, उसके बाद चाय पी, उसके बाद घर गया और घर जाते वो मर गया, ठीक है। बाबर की ऐसी कंडीशन आई भाई। तो इससे क्या याद हुआ आपको, देखो पानी से आपको रखना याद पानीपत 1526, पानीपत 1527 खानवा का युद्ध, खानवा, ठीक है। ये 28 में चाय से आपको याद रखना है चंदेरी का युद्ध, तो चंदेरी का 1528 आपको याद रखना है, ठीक है। 26 27 28 याद रखना है। पानी के बाद आ रहा खाना, 27 27 28 के बाद हमने चाय पी, चाय के बाद घर गया, घर का मतलब है घाघरा का युद्ध, ठीक है। और उसके बाद आपको याद रखना है घर, उसके बाद 1530 में उसकी मृत्यु हो गई, तो वो मर गया था 1530 में बाबर की मृत्यु हो गई थी। क्लियर है दोस्तों? तो इस तरीके से इसको हम याद कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। हिंडनबर्ग रेखा किस देश में, किन देशों के बीच में स्थित है? हिंडनबर्ग रेखा आपको बतानी है दोस्तों, किस देश में है, तो जल्दी से बताइए हिंडनबर्ग रेखा किन किन देशों के बीच में है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, हिंडनबर्ग जो रेखा है वो जर्मनी और पोलैंड, इसका सही आंसर होगा। Option number B is a right answer of this question, ठीक है। हिंडनबर्ग रेखा आपको याद रखना है। जैसे होता है ना भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी है, भारत और पाकिस्तान आपको पता है रेड क्लिफ लाइन है ना, भारत और पाक के बीच में कौन सी है, रेड क्लिफ। जैसे भारत और चाइना के बीच कौन सी है, मैकमोहन रेखा। वैसी जो हिंडनबर्ग रेखा जो है ये जर्मनी और पोलैंड के बीच में है, ठीक है। अमेरिका और कनाडा के बीच में बता दूं दोस्तों 49 उनपचासवीं समांतर रेखा है इनके बीच में, ठीक है। 49 कौन सी है, अमेरिका और कनाडा के बीच। उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच अड़तीसवीं समांतर रेखा, आपको याद रखना है, अड़तीसवीं समांतर रेखा जो है उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका बीच में, ठीक है। सीज सीज फ्राइड रेखा, सीज फ्राइड रेखा भी है दोस्तों, वो है जर्मनी और फ्रांस के बीच में, ठीक है। होप सो आप इनको नोट डाउन कर रहे होंगे, ठीक है। एक बार फिर से बता देता हूँ, हिडनबर्ग रेखा जो है जर्मनी, पोलैंड, अमेरिका और कल कनाडा के बीच में जो है उनपचासवीं समांतर रेखा। उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच कौन सी है? अड़तीसवीं समांतर रेखा, ठीक है। और जर्मनी और फ्रांस के बीच में सीज फ्राइड रेखा, ठीक है। जैसे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी है? रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। भारत और चाइना के बीच में कौन सी रेखा है? मैकमोहन रेखा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद रखना आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। औरंगजेब ने की हत्या की जो सिखों के नौवें गुरु थे, आपको बताना है सिखों के नौवें गुरु कौन थे जिसकी जो मृत्यु जो है हत्या किसने करी थी? औरंगजेब ने की थी, ठीक है। तो जल्दी से बताइए दोस्तों, सिखों के दसवें दस के दस गुरु के बारे में आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो चलो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है तेग बहादुर, ठीक है। तेग बहादुर इसका सही आंसर है, जिसने औरंगजेब ने इनकी हत्या करी थी। ये नौवें गुरु हैं, आपको याद रखना नौवें गुरु कौन है? तेग बहादुर, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूँ सारे गुरु के बारे में, दस के दस। गुरु नानक तो पहले थे, आपको पता होना चाहिए, पहले गुरु नानक देव जी, गुरु नानक देव जी पहले गुरु थे, ठीक है। सेकंड थे अंगद देव जी, थर्ड अमरदास जी, और फोर्थ जो थे रामदास जी, फिफ्थ गुरु अर्जुन देव जी, छठे जो हरगोबिंद सिंह जी थे, सातवें गुरु हरदाय हर राय जी थे, आठवें हरकिशन जी थे, और नौवें तेग बहादुर जी थे, ठीक है। और गुरु गोविंद दसवें थे, ठीक है, गोविंद सिंह जी, ठीक है, गुरु गोविंद जी, ये कौन से थे? हमारे दसवें गुरु थे सिखों के। क्लियर हैं? तो इस तरीके से आपको जो पहला और लास्ट तो आपको याद होना ही चाहिए। गुरु नानक देव जी पहले थे, लास्ट गुरु गोविंद सिंह जी, तेग बहादुर आपके नाइन्थ नंबर के गुरुदेव, ठीक है। चलो ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करें। Blue black hill, blue hill और ग्रीन हिल पर्वत किस देश में स्थित है? जल्दी से बताइए। ये कलर वाले आ रहे हैं तो आप सीधा सीधा आपको ये याद हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो इसका आंसर आपने लगा दिया होगा दोस्तों, कनाडा, चीन, अमेरिका और ब्राज़ील में से। तो ये ब्लू हिल देखो आ रहा है ना, ब्लू कलर वाला है, ब्लू, ये ब्लू और ये ब्लैक आ रहा है, ग्रीन हिल, ये सारे जो है अमेरिका में है, ठीक है। तो आपको याद रखना कलर कलर वाले जो पर्वत आ रहे हैं ना अमेरिका में, ये सारे ऐसे आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। किस गवर्नर जनरल के अधीन अंग्रेजी शिक्षा सबसे पहले भारत में लाई गई थी? तो अंग्रेजी शिक्षा जो है भारत में लाई गई थी, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। अंग्रेजी शिक्षा के लिए भारत में किनको माना जाता है? तो दोस्तों जल्दी बताइए।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों Lord Macaulay is a right answer 1935, ठीक है, आपको याद रखना, सॉरी सॉरी 1835, 1935 नहीं है, ठीक है, 1835 के टाइम की में जो है ये गवर्नर जनरल थे कौन, लॉर्ड मैकाले। तो उन्होंने अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करवाई थी, ठीक है। तो 1835 आपको याद रखना है, लॉर्ड मैकाले आपको याद रखना अंग्रेजी शिक्षा के लिए। क्लियर है दोस्तों? चलो नेक्स्ट, किस समय साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी द्वारा की गई थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से बताइए आपको सही आंसर क्या लग रहा है इसमें। साबरमती आश्रम की शुरुआत, तो इसमें कुछ है दोस्तों, समझ लेते हैं। 1915 में अगर आपको याद हो 9 जनवरी, मैं आपको बता देता हूँ, इससे एक्स्ट्रा जानकारी है। 9 जनवरी 1915 क्या हुआ था इसमें, इस दिन जो है साउथ अफ्रीका से गांधी जी भारत लौटे थे और इसी दिन को क्या मनाया जाता है, 9 जनवरी को आपको मनाया जाता है दोस्तों प्रवासी दिवस, ठीक है। यहाँ से ये बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है, तो 9 जनवरी आपको याद रखना है प्रवासी दिवस। इस दिन जो साउथ अफ्रीका से गांधी जी भारत लौटे थे 1915, ठीक है। तो अब क्वेश्चन क्या पूछा है, साबरमती आश्रम। तो दोस्तों जो 1915 में है ना, तो ये सत्याग्रह आश्रम से शुरुआत हुई थी इसकी, ठीक है। सत्याग्रह आश्रम की शुरुआत हुई थी अहमदाबाद में 1915 में। सत्याग्रह आश्रम याद करो, सत्याग्रह आश्रम की शुरुआत करी थी अहमदाबाद में गांधी जी ने 1915 में, और उसी को शिफ्ट किया गया बाद में कहाँ, साबरमती, ठीक है, साबरमती जगह वहाँ पे इसको शिफ्ट किया गया। तो साबरमती आश्रम वहाँ पे हो गया, तो वो शिफ्ट कब किया गया, 1917 में, ठीक है। तो जब साबरमती पूछा जा रहा है तो आपको 1917 लिखना है, और अहमदाबाद में पूछा जाए आश्रम तो आपको क्या ऑप्शन हो जाएगा 1915, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ आपको याद रखनी है, क्लियर है। चलो, तो कांग्रेस के गोलमेज सम्मेलन की बैठक में भाग लिया, तो आपको बताना है जो कांग्रेस ने जो है गोलमेज सम्मेलन, किस सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग लिया वो आपको बताना है, ठीक है। चलो तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है दोस्तों केवल दूसरी। पहली बैठक में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, दूसरी में इन्होंने भाग लिया और तीसरी का जो है इन्होंने नहीं लिया था, ठीक है। तो ये कब कब हुए थे दोस्तों, 1930 आपको याद रखना है, 1931 और 1932, ये तीनों गोलमेज सम्मेलन है। इनको आप नोट अच्छे से पढ़ भी लें दोस्तों, गूगल पे सर्च करके तीनों गोलमेज सम्मेलन के बारे में देख लें, इनमें क्या है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। 1930, 31 और 32 में तीनों गोलमेज सम्मेलन हुआ है। गांधी ये कांग्रेस ने क्यों इनमें पहली और तीसरी में जो नहीं इस बैठक में शामिल क्यों नहीं हुए, ये सब चीज़ें आप देख लें, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको इतना बता देता हूँ इसमें क्या है, कांग्रेस ने जो है केवल दूसरी में जो है भाग लिया था, पहली और तीसरी में नहीं लिया था। ठीक है दोस्तों, तो चलो आज की हमारे जो है दस क्वेश्चन क्विज के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके बताएं आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। Thanks for watching and thank you.